आज्ञा से हमने वही किया जिसमें माता आप प्रसन्न रहती। जगत की रक्षा के लिए आपसे हम कुछ पूछना चाहते हैं। हे माता, कौन सा ऐसा उपाय है जिससे आप शीघ्र प्रसन्न होकर संकट में पड़े हुए संपूर्ण भक्तों को आप उबार देती हैं? चाहे व्यक्ति ऋण में युक्त हो, चाहे वह रोगग्रसित हो, चाहे वह अपने मस्तिष्क से बहुत ज़्यादा परेशान है। हे देवेश्वरी, यह बात सर्वथा गोपनीय है, तो भी आप हमें अवश्य बताइए। माँ, आप शीघ्र ही किस चीज़ से प्रसन्न हो जाती हैं? देवताओं के इस प्रकार के प्रार्थना करने पर दयामयी, आनंदमयी, करुणामयी और कृपामयी माँ भगवती जगदम्बा स्वयं बोली, हे देवताओं सुनो, रहस्य अत्यंत गोपनीय है, गुप्त है, बताने के लायक नहीं है, फिर भी तुम इसकी पात्रता में हो, इसलिए हम तुमको पहली बार ये बता रहे हैं। मेरे 32 नाम ऐसे अद्भुत हैं। मेरे 32 नामों की जो माला है सब प्रकार से आपत्ति का विनाश करने वाली है। तीनों लोकों में इसके समान दूसरी मुझे प्रसन्न करने वाली कोई दूसरी स्तुति नहीं है। हे माँ खुद बोली, मेरे 32 नामों की जो माला, यह माला एक मनके के ऊपर 32 नाम, ऐसे ऐसे एक माला पूरी 108 नाम वाली कर दी जावे। हाथ में रुद्राक्ष की माला ले लें, 32 नाम बोलें, फिर मनिया सटकाएं, फिर 32 नाम ले लें, फिर मनिया सटकाएं। तो माँ कहती है कि तीन लोक 14 भुवनों में मुझे अति प्रसन्न करने के लिए मेरे 32 नामों से बढ़कर के कोई दूसरा साधन नहीं है। यह रहस्य रूप है, इसे बतलाती हूँ। देवताओं ने कहा, माँ वह 32 नाम कौन कौन से हैं? माँ आप कृपा कर देते। तो यह माँ ने अपने श्री मुख से इन 32 नामों को गाया। दुर्गा दुर्गार्ति समनी, दुर्गा पद निवारिणी, दुर्गमच्छेदनी दुर्गा साधनी दुर्गनाशिनी, दुर्गतोद्धारिणी दुर्गा निहंत्री दुर्गमापहा, दुर्गमज्ञानदा दुर्गा दैत्यलोक दवानलः, दुर्गमा दुर्गमालोका दुर्गमातस्वरूपिणी, दुर्गमार्गप्रदा दुर्गम विद्या दुर्गमाश्रितः, दुर्गमज्ञान संस्थाना दुर्गमध्यान भासिनी, दुर्गमोहा दुर्गमगा दुर्गमार्तस्वरूपिणी, दुर्गमासुरसंहत्री दुर्गमायुधधारिणी, दुर्गमांगी दुर्गमता दुर्गम्या दुर्गमेश्वरी, दुर्गभीमा दुर्गभामा दुर्गवा दुर्गधारिणी, नामावली माम यस्तु दुर्गायाम मानवा, पठेत सर्वभयान मुक्तो भविष्यति न संशया। माँ ने कहा कि उसको किसी भी प्रकार का भय नहीं रहेगा।
निसंदेह सब प्रकार से वह मुक्त हो जाएगा जो मेरे 32 नाम निरंतर लेगा। कोई शत्रु से पीड़ित हो अथवा दुर्वृत्त बंधन में पड़ा हो, बिना कारण के उसको जेल मिल गई हो, इन 32 नामों के पाठ मात्र से संपूर्ण संकटों से उस भक्त को, जीव को छुटकारा मिल जाता है। इसमें तनिक भी है देवताओं संशय के लिए स्थान नहीं है। यदि राजा क्रोध में भरकर वध के लिए तैयार हो गया हो, किसी कठोर दंड के लिए आज्ञा उसने दे दी हो, युद्ध में शत्रुओं द्वारा मनुष्य यदि घिर गया है, वन में हिंसक पशुओं के द्वारा जंतुओं के चंगुल में आ गया है, तो इन 32 नामों का 108 बार पाठ मात्र करने से वह संपूर्ण भयों से मुक्त हो जाता है। विपत्ति के समय इसके समान भयनाशक उपाय दूसरा कोई नहीं है। हे देवताओं, इस नाम माला का पाठ करने वाले मनुष्यों का कभी किसी भी प्रकार की उनको कभी कोई हानि नहीं हो सकती। नास्तिक और सठ मनुष्यों को इसका उपदेश समझदार लोगों को कभी भी नहीं करना चाहिए। जो भारी विपत्ति में पड़ने पर भी इस नाम वाली माला को 1000 बार, 10,000 बार या 1,00,000 बार पाठ स्वयं करता है, स्वयं नहीं कर सकता तो ब्राह्मणों से कराता है। ये याद रखिएगा, ब्राह्मणों के द्वारा की गई पूजा पाठ ये ग्रंथों में लिखा है, स्वयं करने के बराबर ही होती है। किसी कारणवश हम खुद नहीं कर पाते और ब्राह्मण से यदि करा दिए तो ब्राह्मण जो करता है उसका तो पुण्य एक्स्ट्रा है ही, लेकिन जो आप खुद करते हैं वह भी पुण्य, इसमें डबल पुण्य की प्राप्ति होती है। माँ भगवती जगदम्बा यही कह रही है, जो लोग खुद नहीं कर सकते ब्राह्मणों के द्वारा करावें, वह सर्व प्रकार की आपत्तियों से मुक्त हो जाता है। सिद्ध।